किसी भी landscape scenery के लिए अगर आप बाड़े की यानी कि फेंस की ड्राइंग करना चाहते हैं तो ये वीडियो काफ़ी उपयोगी साबित हो सकता है। मैंने यहाँ पे एक लकड़ी के खूंटे को ड्राइंग करने के लिए इसकी बाउंड्री लाइन यहाँ पे ड्राइंग की है और उसके बाद में इस पूरे को मैं एक मीडियम charcoal पेंसिल के द्वारा पूरे को शेडिंग कर दूंगा। ये जो स्टेप कहलाएगा, ये फर्स्ट स्टेप कहलाएगा, बाउंड्री लाइन बनाना और इसको पूरे हल्के हाथ से शेडिंग करना, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। आप चाहे तो ग्रेफाइट पेंसिल यूज़ कर सकते हैं जिसके अंदर टू एच या टू, टू एच या टू बी या फोर बी के नीचे वाली हल्के फुल्के चलने वाली पेंसिल इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर charcoal पेंसिल इस्तेमाल करते हैं तो हार्ड या मीडियम ये फर्स्ट स्टेप के लिए इस ड्राइंग के लिए कर सकते हैं। ये लकड़ी का एक खूंटा है या लकड़ी का टुकड़ा जो पुराने स्टाइल के जो बाड़े या फेंस होती है उसमें ये ड्राइंग की जा रही है। तो आप देख सकते हैं पूरे को मैंने सबसे पहले शेडिंग किया, फिर हल्का फुल्का इस ब्रश के द्वारा थोड़ा सा ब्लेंड कर देता हूँ। ये जो ब्रश है ये रुई का बनाया हुआ है, छोटे से रुई आप बांध करके इस तरह से आप छोटा सा ब्रश बना सकते हैं। ये ब्लेंडिंग के लिए काफ़ी उपयोगी साधन है। ये आप फर्स्ट स्टेप था। अभी दूसरे स्टेप में अगर आप ड्राइंग बनाते हैं इसकी, तो दूसरे स्टेप में एक गहरी पेंसिल चलना है, गहरी चलने वाली पेंसिल लेनी पड़ेगी, ज़्यादा डार्क चलने वाली। तो यहाँ पे मैंने सॉफ्ट charcoal पेंसिल लिया, आप चाहे तो ग्रेफाइट पेंसिल ले सकते हैं, ट्वेल्व बी, टेन बी आदि इत्यादि ले सकते हैं। थोड़ा डार्क चलना चाहिए क्योंकि जो ड्राइंग कर रहा हो वो उस लकड़ी के इस टुकड़े को जो कटे हुए हिस्से उसको ड्राइंग करना है तो ब्लैक बताना पड़ेगा, काफ़ी ब्लैक दर्शाना पड़ेगा। इसके लिए चारकोल सॉफ्ट पेंसिल का इस्तेमाल किया हुआ। और स्लॉट बनाने हैं, कटे हुए स्लॉट जो लकड़ी की छाल में जो कटे हुए स्लॉट हिस्से रहते हैं उन्हें दर्शाना है तो ब्लैक ब्लैक दर्शाना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने ऊपर से नीचे की ओर उतरता हूँ तो खड़ी पेंसिल चलाता हूँ और पीछे से पीछे की साइड से पेंसिल पकड़ा हूँ और प्रेशर भी हल्का फुल्का देना पड़ता है। और कटा हुआ हिस्से को ड्राइंग करने के तीन से चार एम एम तक टच करके पेपर को स्लॉट करके घसीटते हुए इस पेंसिल को चलाना है ताकि ये कटे हुए हिस्से जो लकड़ी के छाल के कटे हुए हिस्से है वो एकदम ब्लैक ब्लैक नज़र आ सके। ये इस ड्राइंग का दूसरा स्टेप हो सकता है। पहला स्टेप आपने देखा था शेडिंग ब्लेंडिंग किया, और ये जो कटा हुआ हिस्सा जो ब्लैक ब्लैक हिस्से बनाने हैं इसे इस ड्राइंग का दूसरा हिस्सा कह सकते हैं। कोई भी landscape scenery बनाते हैं उसमें फेंस आगे यदि की ड्राइंग रहती है तो उसको बारीकी से अगर बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो काफ़ी अच्छा रहेगा। अभी जो पेंसिल लिया वो मीडियम charcoal पेंसिल है और ये इसका तीसरा स्टेप हो सकता है। कटे हुए स्लॉट बनने के बाद में इस पेंसिल के द्वारा बाकी के हिस्से को शेडिंग करना है और साथ ही साथ कटे हुए हिस्से के साथ में छोटे छोटे कट्स वाले बनाने हैं। मतलब इस पेंसिल से पूरा शेड भी करना है और छोटे छोटे कट्स भी बनाने और जहाँ पे ब्लैक ना हिस्सा है वहाँ पे और अच्छे से उसको एक शेडो भी देना है और और भी अच्छे कटे हुए हिस्से को अंतिम रूप देते हुए पूरे को शेड भी करना है। तो ये तीसरा स्टेप इस ड्राइंग के लिए हो सकता है। जो पेंसिल है वो मीडियम charcoal pencil है और आप चाहे तो इसके अलावा सिक्स बी या सेवन बी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो भी पेंसिल इस्तेमाल करते हैं उसमें मीडियम प्रेशर देना पड़ेगा, क्योंकि पहले अपन ने ब्लैक ने हिस्सा बनाया, अभी बाकी के हिस्से को तीसरे स्टेप में ये जो पेंसिल लिया हूँ पूरे में शेडिंग करना है और मीडियम प्रेशर भी देना है। इस फेंस को, इस लकड़ी के टुकड़े को जो ड्राइंग कर रहा हूँ मैं, इसको रियलिटी रूप में देने की कोशिश कर रहा हूँ। नए लोग जो सीखने वाले हैं उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छा साबित वीडियो साबित हो सकता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा मैं कोई बारीकी स्टेप नहीं अपना रहा हूँ। मोटे तौर पर जो मेन मेन स्टेप है शेडिंग ब्लेंडिंग वाले, वही स्टेप अपना रहा हूँ। अगर इसको किसी landscape scenery के साथ में अगर फेंस या बाड़े की ड्राइंग करते हैं तो उसमें ज़्यादा रियलिटी दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन इसको सिर्फ मैं अलग से एक लकड़ी का टुकड़ा और उसके ऊपर तार आदि वगैरह बांध के ऐसी ड्राइंग बनाऊंगा तो इसको थोड़ा सा रियलिटी रूप में भी दर्शाना पड़ रहा है, इसलिए थोड़ा सा बारीकी से आराम से इसको अलग से ड्राइंग कर रहा हूँ। और साथ ही ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इसमें जो मेन मेन स्टेप है, छाल बनाना है, इसके खड्डे वाले हिस्से को या ऊपरी हिस्से को या छोटे छोटे कष्ट वाले हिस्से को, ये सारे मेन मेन पॉइंट है जो इन इस स्टेप में बना के ड्राइंग करके आपको दिखा रहा हूँ। आप मेरे चैनल पर जाके देखेंगे तो बहुत सारे landscape scenery आदि मैंने ड्राइंग की गई है, जिसमें माउंटेन, क्लाउड्स, झरने, वाटर लेक, पेड़ पौधे, बहुत सारे ड्राइंग किए हैं। आप वो जो भी इसमें से सीखना चाहते हैं आप चैनल पर देख सकते हैं। तीसरा स्टेप पूरा होने के बाद में जो चौथा स्टेप होगा वो ब्लेंडिंग का रहेगा। इसके लिए आप कॉटन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पेपर स्टम्प का भी इस्तेमाल करना काफ़ी अच्छा रहेगा। पेपर स्टम्प का इस्तेमाल एक पेंसिल या पेन के की तरह से ही कर सकते हैं। इसको चलाना भी काफ़ी आसान है। तो इससे जो ब्लेंडिंग हो रहा है वो काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगा। साथ ही सफाई का भी काम होगा। सफाई का काम यानी कि जो ब्लैक नेक हिस्सा है उसके ऊपर के शेडो और जहाँ पर पेंसिल टच नहीं हुई थी वहाँ पे भी ये पेन पेपर स्टम्प टच करके इसका ब्लेंड कर सकते हैं। और उसके बाद में जो अगला स्टेप रहेगा वो रहेगा तार का, जो इस लकड़ी के ऊपर से बांधते हुए इस तरह से पूरे फेंस को या बाड़े को पूरे ड्राइंग करने के लिए तार ड्राइंग करना भी ये ज़रूरी है। तो ये इसको अगला स्टेप आप कह सकते हैं। थोड़ा सा मैं इरेजर से यहाँ साफ़ कर लेता हूँ ताकि बंधा हुआ तार ड्राइंग कर सके।
ये बंधा हुआ तार इस तरह से लकड़ी के ऊपर ड्राइंग करना है, जैसे लकड़ी के अंदर से थोड़ा सा धसा हुआ रहे या कटा हुआ रहे। इसके लिए एक charcoal पेंसिल लिया और जो मैंने अभी इरेजर से साफ़ किया है, वहाँ पे ऊपर नीचे की साइड में थोड़ा सा ब्लैकनेस हिस्सा ड्राइंग करूँगा, ब्लैक ब्लैक करके थोड़ा सा इस लकड़ी के अंदर धसा हुआ तार हो, ऐसा ड्राइंग करने की कोशिश मैं कर रहा हूँ। charcoal पेंसिल की जो नोक है थोड़ा सा तिकोना रखना पड़ेगा ताकि बारीकी से इस तार वाले साइड वाले हिस्से को ड्राइंग किया जा सकता है। दोस्तों, अगर आप पहले से ड्राइंग बनाते हैं या फिर आप बिल्कुल नए हैं तो भी ड्राइंग हमेशा ऐसी बनाने की कोशिश करना चाहिए जिसमें भले आपका वीडियो हिट नहीं हो या यूट्यूब पर ज़्यादा नहीं चले, फिर भी कम से कम आपका दिल खुश हो जाए कि आपने अच्छी ड्राइंग बनाई है। इसके लिए काफ़ी धीमे गति से और आराम से बनाना चाहिए। मैं भी पहले जल्दी जल्दी बनाता था तो मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं बनती थी। तो ये सीखने का एक पॉइंट है कि जब भी कोई ड्राइंग बनाए तो धीरे धीरे बनाना चाहिए। इसको मैंने काफ़ी धीरे धीरे बारीकी से बनाया है। और यहाँ पर देखिए तार वाले हिस्से को मैं ड्राइंग कर रहा हूँ। तो तार में जो राउंड वाले कट आदि हिस्से होते हैं उनको भी मैं बारीकी से ड्राइंग करने की कोशिश कर रहा हूँ। कांटेदार जो तार रहता है उनको यहाँ पर ड्राइंग कर रहा हूँ। इसके लिए जो पेंसिल इस्तेमाल कर रहा हूँ, दो ही पेंसिल इस्तेमाल किया, मीडियम charcoal पेंसिल और सॉफ्ट charcoal पेंसिल। साथ ही मैंने जो मटेरियल लिया था वो इरेजर, पेपर स्टम्प और कॉटन आदि मैं इसमें इस्तेमाल किया हूँ। ये ऊपर वाला जो तार ड्राइंग हो जाने के बाद नीचे के जो तार है उनको भी मैं इसी तरह से पेंसिल और इस पेपर स्टम्प के द्वारा ड्राइंग कर ही लेता हूँ। तो चलिए मैं नीचे वाले को भी ड्राइंग करके ही या पूरा थोड़ा सा वीडियो फॉरवर्ड करके ही मैं आपको बता देता हूँ। तार वाला स्टेप जब पूरा हो जाए तब यहाँ पे एक छोटी सी चिड़िया बना देते हैं। यह आखिरी स्टेप होगा इस ड्राइंग के लिए। चिड़िया बनाने के लिए आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो अलग से बड़े पेपर में बड़ी चिड़िया बना करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैंने बहुत सारी चिड़िया आदि वगैरह बनाया है तो प्रैक्टिस अच्छा है, इसलिए यहाँ पर बिना अलाइनमेंट बिना मेजरमेंट के ही मैं यहाँ पर एक छोटी सी बैठी हुई चिड़िया बनाकर ये ड्राइंग पूरी करता हूँ। यह मैंने एक इंस्टाग्राम पर रेफरेंस फ़ोटो देखा था, उसकी का रेफरेंस लिया और उसी को देखकर ये बनाने की मैंने सोचा। मुझे लगा कि किसी भी landscape scenery के लिए बाड़े की ड्राइंग काफ़ी महत्वपूर्ण होती है, तो उसको मैं एक इस ड्राइंग को अलग से ड्राइंग करके और उसमें जो भी स्टेप बन रहे हैं वो आपको बना के दिखा रहा हूँ। उम्मीद है ये वीडियो काफ़ी आपको पसंद आएगा और अगर पसंद ना भी आए तो आप comment करके बता सकते हैं कि कोई कमी रहेगी या क्यों नहीं पसंद आया। यहाँ पर मैंने जो भी मटेरियल यूज़ किया वो काफ़ी इजी है, जिसका वर्णन मैंने पहले किया है। इस वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आया या कुछ कमी रह गई हो तो आप मुझे comment करके ज़रूर बताएं। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। आपने वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।